के अंदर आउटसोर्सिंग एजेंसियों के माध्यम से बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार करवाएँ। इसका साक्षात सबूत कई जगह पर मिल जाएगा आपको। सबसे ज़्यादा जहाँ पर रोज़गार के माध्यम थे उन तमाम जगहों को प्राइवेटाइज कर दिया गया, ठेका पट्टा पर दे दिया गया, रेलवे को ठेका पट्टा पर चलाया जा रहा है। bihar में आरक्षण को बढ़ावा दे रहे हैं, आरक्षण बढ़ाएँ, बढ़ाया गया आरक्षण जातिगत गणना के बाद, और दूसरी तरफ लाखों पद बहाल कर रहे हैं जिसमें आरक्षण ही नहीं है। तो ये दो तरफा खेल क्यों चल रहा है?
के विधायक लगातार सदन में kk pathak को हटाने का मांग कर रहे थे, भ्रष्टाचार का भी आरोप kk pathak पर लगा रहे थे, लेकिन अब kk pathak केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाएंगे। हमारे साथ हैं भाकपा माले के विधायक हैं sandeep saurabh. आप लोग जो मांग कर रहे थे, अब तो kk pathak केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जा रहे हैं।
अच्छा है चले जाएं, लेकिन चले जाने से उन्होंने जो गलत काम किया है उसको ढका नहीं जा सकता है। जैसे उन्होंने पूरे bihar के अंदर आउटसोर्सिंग एजेंसियों के माध्यम से बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार करवाए हैं, इसका साक्षात सबूत कई जगह पर मिल जाएगा आपको। तो सरकार अगर थोड़ी सी भी गंभीर है तो उस पूरे टेन्योर का लोग जांच करवा लेवें, किस तरीके से bihar के चार ठेका कंपनियों को चुन करके सभी विश्वविद्यालयों में, सभी कॉलेजों में गेस्ट फैकल्टी नियुक्त करने के लिए उनको दे दिया गया। कोई टेंडर नहीं था, ये तो आप भी जानते हैं कि टेंडर नहीं था। स्कूल के अंदर जो साठ सत्तर हज़ार में शेड बन रहा है जिसमें कोई ईंट ईंट और सीमेंट नहीं लगा हुआ है, बस चार पिलर ऊपर से प्लास्टिक, उसके लिए चार लाख रुपए दिए जा रहे हैं आउटसोर्सिंग एजेंसियों को। जो कंप्यूटर दस हज़ार में मिल जाएगा बाकरगंज में, उसकी क्वालिटी इतनी कमज़ोर है, उसको स्कूल में डाल दिया गया है और सत्तर हज़ार बिल बना दिया गया है। जो नाइट गार्ड बहाल हो रहे हैं उनसे पैसे लिए जा रहे हैं, जो गेस्ट टीचर बहाल हो रहे हैं पैसे लिए जा रहे हैं, जो आईसीटी इंस्ट्रक्टर बहाल हो रहे हैं पैसे लिए जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात कि छः महीने में जितनी भी बहालियाँ हुई, एक भी कर्मचारी को छः महीने का पेमेंट नहीं मिला। और अब जब हम लोगों ने मुद्दा उठा दिया है तो शिक्षा विभाग कह रही कि हम सब चीज़ रद्द कर देंगे। तो रद्द तो कर दीजिएगा, लेकिन आपने दिया किस प्रक्रिया से, उसका तो जांच होना चाहिए।
इन सारी बातों को आप सदन के पटल पर रखे थे?
हमने सदन के अंदर लिखित में सवाल दिया है, हमने ध्यानाकर्षण प्रस्ताव दिया था, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव जानबूझ करके नहीं लाया गया। जा कर के हम स्पीकर महोदय से बात भी किए थे कि बहुत बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। अब सरकार चाह रही कि इस, इन सच्चाइयों को दबा ले, तो दबने वाली बात नहीं है। इसलिए हम तो हर मीडिया में जब भी बात कहते हैं हम इस भ्रष्टाचार पर बोलते हैं। हम लोग bihar में रह करके जान रहे हैं कि भाई युवाओं के अंदर भारी पैमाने पर बेरोज़गारी क्यों है। इसीलिए तो है कि सबसे ज़्यादा जहाँ पे रोज़गार के माध्यम थे उन तमाम जगहों को प्राइवेटाइज कर दिया गया, ठेका पट्टा पर दे दिया गया, रेलवे को ठेका पट्टा पर चलाया जा रहा है, एजेंसी सब बहाली करवा रही है रेलवे में के अंदर, युवा बेरोज़गार बैठे हुए हैं। वही पैटर्न अगर आप स्कूल में थोप देंगे वहाँ पे भी लाखों पद खाली थे। तो वही पैटर्न अगर आप स्कूल पे थोप देंगे तो फिर आने वाले समय में स्कूलों के अंदर भी आज गेस्ट टीचर की बहाली हो रही है, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की बहाली हो रही है, कल होकर के आप टीचर की बहाली ठेका पर कराने लगेंगे। तो चंद ठेका का ठेका कंपनियों को मुनाफा पहुंचाने के लिए एक तो शिक्षा से आप समझौता कर रहे हैं, क्योंकि शिक्षा जैसे ही ठेका उसमें घुसेगा, आउटसोर्सिंग एजेंसियों का जैसे ही शिक्षा में एंट्री होगी तो हम वहाँ बिजनेस ही बिजनेस करेंगे, वो उनको पढ़ाने लिखाने से क्या मतलब। तो इन सब बातों को समझ करके हम लोगों ने मांग रखा है, हमने खुद मांग रखा है सरकार से कि उस पूरे टेन्योर का जांच हो और उसमें जो भी शामिल हैं, क्योंकि आप समझ लीजिए कि उस समय जो मुख्यमंत्री, जो शिक्षा मंत्री थे, उनसे सलाह तक नहीं लिया गया। वो खुद ही वो खुद ही लिख करके दे रहे हैं कि नहीं ये जो नियम बन रहा है वो खिला खराब नियम है, इसमें कोई आरक्षण नहीं है।
तो दफ्तर जाना भी छोड़ दिए थे।
तो अब एक तरफ bihar में आरक्षण को बढ़ावा दे रहे हैं, आरक्षण बढ़ाएं, बढ़ाया गया आरक्षण जातिगत गणना के बाद, और दूसरी तरफ लाखों पद बहाल कर रहे हैं जिसमें आरक्षण ही नहीं है। तो ये दो तरफा खेल क्यों चल रहा है? भाजपा की सरकार है, एनडीए की सरकार है bihar में, इन लोग को अगर थोड़ी सी भी गंभीरता दिखानी है तो उस पूरे समय की जांच करवा लेवें।
क्या kk pathak के जाने के बाद अब शिक्षा विभाग में bihar में बदलाव आएगा, आपको लगता है?
नहीं, कौन आते हैं कौन नहीं आते हैं, वो उनका क्या चरित्र होता है, सरकार का क्या रुख है। देखिए, कोई भी अधिकारी अपने मन से नहीं चलता है। एक आध अपवाद को अगर छोड़ दे, जैसे अभी हुआ कि तीन तीन बार मुख्यमंत्री ने कहा और kk pathak ने बात नहीं मानी, एक आध अपवाद को छोड़ दे तो जो भी पॉलिसी बनती है वो सरकार की तरफ से बनती है। तो सरकार के सामने हम लोग बात रखेंगे जब नए कोई पदाधिकारी आएंगे तो
सवाल तो सवाल तो वही है कि kk pathak मुख्यमंत्री की भी बात नहीं सुनते थे, क्या उनके जाने के बाद शिक्षा विभाग में बदलाव आएगा?
आना चाहिए।
आना चाहिए। अब सवाल आप नियोजित शिक्षकों के मांग को उठा रहे थे। नियोजित शिक्षकों के द्वारा जब आप लोग सरकार में थे तो कहा गया था कि मामूली सा एग्जाम लिया जाएगा। नियोजित शिक्षक जब एग्जाम देकर निकले तो कह रहे हैं बीपीएससी से भी टफ लेवल का एग्जाम लिया जा रहा है।
सही बात है। देखिए, हम तो कह रहे हैं कि ये भाजपा का जो नियोजित शिक्षकों शिक्षकों के खिलाफ उनके अंदर एक आक्रोश है। उनको लगता है कि 2020 में नियोजित शिक्षकों ने महागठबंधन का साथ दिया था और सही बात भी है, लेकिन अब सत्ता जब आपको मिल गया तो आप उनको परेशान करेंगे, आप उनको सबक सिखाएंगे, यही बचा हुआ है सरकार का काम। जब ये तय हो गया था, मुख्यमंत्री खुद कह रहे थे कि मामूली सी परीक्षा लेंगे, ये तय हो रहा था कि भाई जो टीचर जिस विषय को पढ़ा रहे हैं, जिस कक्षा तक पढ़ा रहे हैं, वहीं तक का सवाल उनसे होगा। अब कोई प्राइमरी के टीचर है, पंद्रह साल से बच्चों को क ख ग घ सिखा रहे हैं, आप अचानक से बीपीएससी का सवाल उनसे पूछ लेंगे तो कहाँ से जवाब देंगे? और वो अगर फेल कर जाएंगे तो उनकी कहेंगे कि अब क्वालिटी इनके अंदर नहीं था। तो ये सब सिर्फ शिक्षकों को बदनाम करने के लिए इस तरह का पैटर्न बनाया गया ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा फेल करें और शिक्षकों की बदनामी हो।
कितने ऐसे शिक्षक थे जिनसे हमने बात किया, वो कह रहे थे कि हमें कर्सर तक पता नहीं चल रहा था, तीर इधर से उधर चला जा रहा था, लैपटॉप कंप्यूटर छूने नहीं आता है।
सही बात है, सही बात है भाई। कंप्यूटर कंप्यूटर ऑनलाइन परीक्षा क्यों आपने अनिवार्य कर दिया?
कब से bihar में ऑनलाइन पर ऑनलाइन की पढ़ाई हो रही है? पढ़ाई तो हो नहीं रही थी। हम लोग खुद ही, मैं खुद ही जब एमए में गया तब पहली बार हमने कंप्यूटर टच किया। आज हम कंप्यूटर चला सकते हैं, आज हम लैपटॉप चला सकते हैं, लेकिन जिन शिक्षकों को ये अवसर नहीं मिला कि वो कंप्यूटर सीखें, उनकी कोई गलती नहीं है। अब आप परीक्षा ले रहे हैं कंप्यूटर पे, तो इसका सीधा मकसद है कि आप कुछ लोगों को एक्सक्लूड कर देना चाहते हैं, बाहर निकाल देना चाहते हैं। ऊपर से नियम ये भी बना दिया गया था, सजेशन दिया गया था kk pathak की तरफ से कि जो फेल कर जाएंगे उनकी नौकरी ख़त्म कर देंगे। तो ये सब अपमानित करने के लिए किया गया है और हम लोग सतर्क हैं, सचेत हैं और देख रहे हैं कि कहीं कोई गड़बड़ी होगी तो हम लोग फिर से आंदोलन करेंगे।
तो आपने सुना क्या कुछ कह रहे थे विधायक Sandeep Saurabh. फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप बने रहे news4nation के साथ।